प्रश्नावली तेरह पॉइंट दो का पहला सवाल है। ऊंचाई चौदह सेंटीमीटर वाले एक लंबवृत्तीय बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल दिया गया है अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर और बेलन के आधार का व्यास ज्ञात करना। यानी एक बेलन है वो उसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल दिया गया है अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर और उसका आधार का व्यास ज्ञात करना है, ठीक है। तो यहाँ लिखते हैं ऊंचाई, बेलन की ऊंचाई, ऊंचाई कितनी दे रखी है, ऊंचाई दे रखी है कितनी, चौदह सेंटीमीटर। कितना दे रखा है, चौदह सेंटीमीटर। और उसके बाद में बेलन, बेलन का वक्र पृष्ठीय, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना दे रखा है, अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर दे रखा है, अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना दे रखा है, अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर। तो बेलन के आधार का व्यास ज्ञात करना है, क्या ज्ञात करना है, व्यास। बताइए बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है, टू पाई आर एच होता है, ठीक है। बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र होता है टू पाई आर एच होता है, ठीक है। जो किसके बराबर है, अट्ठासी के बराबर है। किसके बराबर है, अट्ठासी सेंटीमीटर के, सेंटीमीटर स्क्वायर के बराबर है। उसके बाद में टू की जगह टू इंटू पाई का मान होता है बाईस बटा सात, कितना होता है, बाईस बटा सात। उसके बाद में आर का मान, आर का मान है वो ज्ञात करना है, त्रिज्या हमें ज्ञात करनी है। त्रिज्या ज्ञात करने के बाद में हम व्यास ज्ञात कर लेंगे, ठीक है। और व्यास होता है वो त्रिज्या का दुगुना होता है, ठीक है। उसके बाद में आर की जगह क्या लिखेंगे, आर इंटू हाइट यानी एच कितना है, चौदह सेंटीमीटर, कितना है, चौदह, जो किसके बराबर है, अट्ठासी के बराबर है। किसके बराबर है, अट्ठासी के बराबर है। अब इसको हम काट के सरल भी कर सकते हैं, सात के पाड़े से एक बार और सात के पाड़े से दो बार, कितनी बार कटा, दो बार। उसके बाद में यहाँ पर क्या क्या बचा है, दो गुणा बाईस गुणा दो बचा है, कितना बचा है, दो गुणा बाईस गुणा दो। दो को गुणा दो से करेंगे तो चार होता है, कितना होता है, चार, और इंटू कितना हो जाएगा, कितना, बाईस, ठीक है। और इंटू में क्या बचा है, आर बचा है, ठीक है। तो बराबर किसके हैं, अट्ठासी के, किसके बराबर है, अट्ठासी के बराबर है। यहाँ देखें चार को गुणा किससे करनी है, बाईस से, किससे गुणा करनी है, बाईस से, तो कितना होता है, अट्ठासी होता है, कितना होता है, अट्ठासी इंटू कितना हो जाएगा, आर बराबर किसके, अट्ठासी के, किसके बराबर है, अट्ठासी के बराबर है।
और उसके बाद में आर की जगह क्या हो जाएगा, आर बराबर की जगह बराबर और अट्ठासी के जगह अट्ठासी हो जाएगा। और यहाँ देखें अट्ठासी और इंटू are है, अट्ठासी इंटू are यानी गुणा में क्या है अट्ठासी, तो इस साइड लाते हैं तो गुणा का क्या होता है, भाग होता है। तो अट्ठासी को पक्षांतरण करेंगे, गुणा का क्या हो जाएगा, भाग हो जाएगा। और अट्ठासी के पाड़े से एक बार, अट्ठासी के पाड़े से एक बार, यानी आर का मान कितना आ गया, एक आ गया, ठीक है। आर अगर एक है तो व्यास कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। क्यों होता है, तो आर बराबर कितना होता है, और डी बराबर कितना होता है, ठीक है, डी बराबर होता है टू are, कितना होता है टू are, ठीक है। तो डी का मान कितना हो जाएगा, व्यास का मान कितना हो जाएगा, हो जाएगा डी बराबर दो इंटू एक बराबर कितना हो जाएगा, दो सेंटीमीटर, कितना हो जाएगा, दो सेंटीमीटर। तो व्यास कितना आएगा हमारे पास में, दो सेंटीमीटर। अगला दूसरा प्रश्न है तेरह पॉइंट दो का, धातु की एक चादर से एक मीटर ऊंची और 140 सेंटीमीटर व्यास के आधार वाली एक बंद बेलनाकार टंकी बनाई जानी है। इस कार्य के लिए कितने वर्ग मीटर चादर की आवश्यकता होगी, ठीक है। यानी धातु के चादर की ऊंचाई है वो कितनी है, एक मीटर है, और उसका व्यास है वो कितना है, 140 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे धातु के चादर की ऊंचाई, धातु के चादर की ऊंचाई है वो कितनी दे रखी है, वो ऊंचाई दे रखी है चौदह, ऊंचाई कितनी दे रखी है, एक मीटर, कितनी दे रखी है, एक मीटर, ये लिख दिया एक मीटर। उसके बाद में, उसके बाद में इसका व्यास दे रखा है, कितना दे रखा है, तो यहाँ लिखेंगे व्यास बराबर कितना दे रखा है, एक सौ चालीस सेंटीमीटर दे रखा है, एक सौ चालीस सेंटीमीटर है। तो बताइए त्रिज्या कितनी होगी, त्रिज्या होती है व्यास की आधी होती है, तो यहाँ पर त्रिज्या कितना लिखेंगे, त्रिज्या बराबर हो जाएगा एक सौ चालीस बटा दो बराबर कितना होगा, सत्तर सेंटीमीटर, कितना होगा, सत्तर सेंटीमीटर होगा। अब देखिए ये जो ऊंचाई है वो मीटर में, किसमें, मीटर में, और ये त्रिज्या है वो किसमें, सेंटीमीटर में, ठीक है। सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए सौ का भाग देते हैं, क्यों देते हैं, क्योंकि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, कितना हो सक हो जाएगा, यहाँ सत्तर बट्टा कितना होगा, सौ हो जाएगा, और एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, बराबर में कितना होगा, सात बटा दस मीटर होगा। त्रिज्या कितनी होगी, सात बटा दस होगी, ठीक है। उसके बाद में बंद बेलनाकार टंकी है, उसमें चादर कितने वर्ग मीटर की आवश्यकता होगी, चादर होगी कितने वर्ग मीटर की आवश्यकता होगी, यानी उस बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना। तो यहाँ लिखेंगे चादर का, चादर का संपूर्ण पृष्ठीय पृष्ठीय क्षेत्रफल। बेलनाकार चादर है, उसका बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र होता है, वो क्या होता है? टू पाई आर और उसके बाद में ब्रैकेट में होता है एच प्लस आर होता है। कितना होता है? एच प्लस आर। यह होता है बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल या कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। दो की जगह क्या हो जाएगा? दो हो जाएगा। पाई का मान है वो कितना होता है? बाईस बटा सात होता है। और आर का मान अभी निकाला है, यानी त्रिज्या है ये आर होती है। क्या होती है? आर रेडियस. ठीक है, त्रिज्या है वो कितनी है? त्रिज्या सात बटा दस है, तो यहाँ लिखेंगे सात बटा दस। उसके बाद हम ब्रैकेट हो जाएगा। एच कितना है? एच यहाँ पर कितना है? एक है। कितना है? एक है, तो यहाँ पर लिखेंगे एक और प्लस आर कितना है? आर हमारे पास में सात बटा दस है, तो यहाँ लिखेंगे सात बटा दस लिखेंगे। ठीक है, उसके बाद में इसकी कैलकुलेशन करते हैं। सात के पाड़े से एक बार, सात के पाड़े से एक बार, उसके बाद में दो के पाड़े से एक बार और दो के पाड़े से कटेगा ये पाँच बार। कितनी बार कटेगा? पाँच बार। ठीक है, उसके बाद में ऊपर में क्या बचा? ऊपर में इस साइड बचा है बाईस। कितना बचा है ऊपर में? बाईस। और यहाँ नीचे में क्या बचा है? पाँच, यानी बाईस बटा पाँच। और उसके बाद में यहाँ पर क्या हो जाएगा? इंटू लगेगा और इसको हम जोड़ देंगे। कितना कर देंगे? जोड़ देंगे। जोड़ेंगे कैसे? यानी एक के नीचे हम एक लगा सकें ना, बट्टा वाली जोड़ बाकी करते हैं तो एक के नीचे हम क्या लगाएंगे? एक। और उसके बाद में एक और दस का लघुत्तम कितना होता है? दस होता है। कितना होता है? यहाँ लिख देंगे दस। और उसके बाद में देखेंगे एक का भाग किस में देंगे? दस में। कितनी बार जाएगा? दस बार। और दस को गुणा किससे करनी है? एक से। तो कितना होता है? दस होता है। कितना होता है? दस। और उसके बाद में कितना लिखेंगे? दस में दस का भाग देते हैं तो एक बार जाता है, और एक को गुणा किससे करनी है? सात से। तो एक को गुणा सात से करेंगे तो सात आएगा। कितना आएगा? सात आएगा। तो ये लिख दिया मैंने सात। तो हम लिख सकते हैं कि दस प्लस कितना है? सात है। और दस और सात कितने होते हैं? सत्रह। तो मैं इसकी जगह क्या लिख दूंगा? सत्रह लिख दूंगा। कितना लिख दूंगा? सत्रह। अब देखें बाईस को गुणा किससे करनी है? सत्रह से। और पाँच को गुणा किससे करनी है? दस से करनी है। किससे करनी है? दस से। वैसे इसको काट भी सकते हैं। किसके पाड़े से? दो के पाड़े से ग्यारह बार, और दो के पाड़े से कटेगा ये पाँच बार। कितनी बार कटेगा? पाँच बार। अब गुणा किस किस की करनी है? एक तो करनी ग्यारह इंटू कितना करना है? सत्रह, और बट्टा में पाँच इंटू पाँच लिखेंगे तो सीधा हम कर सकते हैं कितना? पच्चीस कर सकते हैं। कितना कर सकते हैं? पच्चीस। अब देखते हैं ग्यारह को गुणा किससे करनी है? सत्रह से। तो यहाँ पर साइड में रफ कार्य में करके देखते हैं ग्यारह और इंटू में कितना? सत्रह। ठीक है, कैसे कर सकते हैं? सत्रह के पाड़ा बोलेंगे एक बार तो कितना होगा? सत्रह, सत्रह का साता, अंशी लगी कितनी? एक, ठीक है। और सत्रह का पाड़ा बोलेंगे एक बार सत्रह, सत्रह एक कितना होता है? अठारह, कितना हो जाएगा? अठारह, यानी एक सौ सत्तासी होता है, ठीक है। एक सौ सत्तासी के अंदर भाग किसका देना है? पच्चीस का देना है। किसका देना है? पच्चीस का। तो यहाँ पर पच्चीस का भाग देते हैं, ठीक है। कितनी बार जाएगा? पच्चीस का भाग है वो कितनी बार जाएगा? सात बार जाएगा। कितनी बार? सात बार। सात बार में कितने आते हैं? पच्चीस के पाड़े में एक सौ पिचहत्तर आते हैं। कितने आते हैं? एक सौ पिचहत्तर। और दो, सात में से पाँच गया पीछे कितना बचा? दो। और आठ में से सात गया पीछे कितना बचा? एक बचा। कितना बचा? एक, ठीक है। उसके बाद में भाग है वो पॉइंटों में जाएगा, यहाँ पॉइंट लगा देंगे और यहाँ पर कितना उतार देंगे? एक शून्य उतार देंगे। अब की बार में कितनी बार जाएगा भाग? पच्चीस चौका कितने होते हैं? सौ होते हैं। कितने होते हैं? सौ। तो यहाँ पर लिख देंगे पच्चीस चौक सौ। और पीछे कितना बचेगा? जीरो। और यहाँ पर दो में से जीरो गया, दो बचेगा, एक में से एक गया, जीरो बचेगा। और अगली संख्या हम जीरो उतार देंगे। पच्चीस आटे कितने होते हैं? दो सौ होते हैं। कितने होते हैं? दो सौ। और दो सौ में से दो सौ गए जीरो, यानी उसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो कितना मिलेगा हमें? किसका? चादर का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो मिलेगा हमें ग्यारह को गुणा किससे करनी? सत्रह से। ग्यारह को गुणा सत्रह से की तो कितना प्राप्त हुआ हमें? एक सौ सत्तासी। कितना हुआ? एक सौ सत्तासी। उसके बाद में एक सौ सत्तासी में भाग किसका देना है? पच्चीस का, ठीक है। पच्चीस का भाग देते हैं तो सात पॉइंट चार आठ मिलता है। कितना मिलता है? सात पॉइंट चार आठ, ठीक है। ये किसमें मिलेगा हमें? मीटर में। किसमें मिलेगा? मीटर में मिलेगा। तो यहाँ पर हो जाएगा मीटर स्क्वायर। ये हमारा क्या हो जाएगा? आंसर, ठीक है। अगला तीसरा प्रश्न है तेरह पॉइंट दो का। धातु का एक पाइप है जिसकी लंबाई ये सतहत्तर सेंटीमीटर है, ठीक है। और इसके, इसका आंतरिक व्यास है उस पाइप का वो कितना है? चार सेंटीमीटर है। और इसके पाइप का बाहर वाला जो व्यास है वो कितना है? चार पॉइंट चार सेंटीमीटर है, ठीक है। तो इसमें तीन पॉइंट दिए गए हैं। पहला पॉइंट है इसका आंतरिक वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है और इसके बाहरी भाग का जो क्षेत्रफल है पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल वो ज्ञात करना है। और तीसरा पॉइंट है इसका कि कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो ज्ञात करना है, ठीक है। तो हम पहले क्या करेंगे? आंतरिक वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल उस पाइप का ज्ञात करेंगे। तो यहाँ लिखते हैं, पहला हो गया पाइप का आंतरिक वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल।
पाइप का आंतरिक वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे, ठीक है। तो इसमें पाइप की लंबाई है वो कितनी दे रखी है, पाइप की लंबाई, पाइप की लंबाई है वो सतहत्तर सेंटीमीटर है, ठीक है। और उसके बाद में पाइप का आंतरिक व्यास है वो कितना दे रखा है, आंतरिक व्यास है वो चार सेंटीमीटर, ठीक है। व्यास हो जाएगा चार सेंटीमीटर, ठीक है। और व्यास होता है वो त्रिज्या का दुगुना होता है, तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी, त्रिज्या बराबर हो जाएगा चार बटा दो, ठीक है, बराबर कितना हो जाएगा दो सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद में वो पाइप है वो बेलनाकार होता है और बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र होता है वो टू पाई आर एच होता है, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा टू पाई आर एच हो जाएगा, ठीक है। यहाँ कंफ्यूज मत होना कि एच का मान दिया नहीं गया, ठीक है। पाइप की लंबाई होती है वो बेलनाकार होती है और बेलन की ऊंचाई इसको लंबाई को मान सकते हैं, ये एच हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर लिखेंगे एच। अब देखें यहाँ टू की जगह टू और पाई का मान होता है वो बाईस बटा सात है, तो यहाँ लिख देंगे बाईस बटा सात, ठीक है। आर का मान है वो कितना है, दो सेंटीमीटर है, कितना है दो सेंटीमीटर, तो यहाँ पर लिखेंगे दो सेंटीमीटर का दो का दो, और एच का मान है वो कितना है सतहत्तर है, तो यहाँ लिखेंगे सतहत्तर, ठीक है। आगे सात के पाड़े से एक बार कटेगा और सात के पाड़े से कटेगा ये ग्यारह बार, कितनी बार कटेगा ग्यारह बार। उसके बाद में इसकी कैलकुलेशन करनी है, गुणा करनी है, ठीक है। दो को गुणा दो से करेंगे तो चार, और उसके बाद में ये कितना हो जाएगा बाईस, और इंटू कितना हो जाएगा ग्यारह हो जाएगा, ठीक है। ये लिख दिया ग्यारह। अब बाद में इसकी गुणा करनी है, कैसे करेंगे, चार को गुणा दो से करेंगे तो आठ, और चार को गुणा किससे करेंगे दो से, तो कितना हो जाएगा आठ, यानी बाईस सौ कितने होते हैं अट्ठासी, इंटू कितना हो जाएगा ग्यारह, कितना हो जाएगा ग्यारह। तो अट्ठासी को गुणा करनी है ग्यारह से, तो कितना हो जाएगा ये आठ, ये आठ, उसके बाद इंटू और ये आठ, और ये कितना हो जाएगा आठ, ठीक है। आठ का आठ, आठ आठ कितने सोलह, और हँसी लगी एक, आठ और एक कितना हो गया नौ, कितना हो गया नौ, तो कितना हो जाएगा नौ सौ अड़सठ सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद में अगला भाग है इसका बाहरी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। जैसे आंतरिक वाला किया था वैसे ही हमें बाहरी भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल करना है, ठीक है। तो यहाँ लिखते हैं दूसरा पॉइंट है पाइप का आंतरिक वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे पाइप का बाहरी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। और उसके बाद में पाइप की लंबाई तो सेम ही है, ठीक है। तो पाइप की लंबाई हो जाएगी कितनी, तो लंबाई बराबर लिखेंगे सतहत्तर सेंटीमीटर, तो ये लिखेंगे सतहत्तर सेंटीमीटर। उसके बाद में इसका जो बाहरी पाइप का व्यास है वो कितना है, चार पॉइंट चार सेंटीमीटर। तो यहाँ लिखेंगे व्यास बराबर कितना हो जाएगा, चार पॉइंट चार सेंटीमीटर, ठीक है। तो त्रिज्या कितनी होती है, आधी, तो दो का क्या देंगे, भाग करेंगे, तो चार पॉइंट चार बटा कितना हो जाएगा, दो। चार पॉइंट चार में दो का भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा, दो पॉइंट दो सेंटीमीटर हो जाएगी। त्रिज्या कितनी होगी, दो पॉइंट दो सेंटीमीटर। उसके बाद में इसका हमें वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना, तो क्षेत्रफल ज्ञात करने का एक ही सूत्र होता है, कितना होता है, टू पाई आर एच। तो ये लिखेंगे टू पाई आर एच लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद में दो की जगह क्या लिखेंगे, दो, पाई का मान कितना होता है, बाईस बटा सात, आर का मान है वो कितना है, दो पॉइंट दो, ठीक है। इसको आप ऐसे भी सरल कर सकते हो, दो पॉइंट दो को हम ऐसे भी लिख सकते हैं बाईस बटा दस, कितना लिख सकते हैं, बाईस बटा दस भी लिख सकते हैं। पॉइंट को हटा देंगे, नीचे एक लगाते हैं और पॉइंट के बाद में एक संख्या तो एक शून्य लगा देंगे, तो आर का मान हम बाईस बटा दस भी लिख सकते हैं। और अगर इसको आगे सरल करके लिखो तो भी लिख सकते हैं, दो के पाड़े से ग्यारह बार और दो के पाड़े से कटेगा ये पाँच बार, ठीक है। तो हम पाई का मान है ग्यारह बटा पाँच भी लिख सकते हैं, बाईस बटा दस भी लिख सकते हैं, और इस आर का मान है वो कितना लिख सकते हैं, दो पॉइंट दो भी लिख सकते हैं। हम लिखते हैं ग्यारह बटा पाँच, तो ये आर का मान हो गया ग्यारह बटा पाँच। एच का मान है वो कितना है, सतहत्तर है, कितना है, सतहत्तर। अब देखें इसको काटते हैं, सात के पाड़े से कटेगा एक बार और सात के पाड़े से सतहत्तर कटता है ग्यारह बार, कितनी बार कटेगा, ग्यारह बार। उसके बाद में इनकी गुणा करनी पड़ेगी, ठीक है। दो को गुणा बाईस से करते हैं तो कितना आता है, चौवालीस आता है, ठीक है। और ग्यारह को गुणा ग्यारह से करते हैं तो आता है एक सौ इक्कीस, ठीक है। और नीचे में क्या बचा हुआ है, पाँच, तो बटा में क्या हो जाएगा, पाँच। अब गुणा करेंगे एक सौ इक्कीस को चौवालीस से, तो एक सौ इक्कीस और उसको गुणा करेंगे चौवालीस से, ठीक है। चार का पाड़ा एक बार बोला चार, चार का पाड़ा दो बार बोला आठ, चार का पाड़ा एक बार बोला चार, ठीक है। और चार का पाड़ा एक बार बोला चार, चार का पाड़ा दो बार बोला आठ और चार का पाड़ा एक बार बोला चार, ठीक है। चार और आठ और चार कितने होते हैं? बारह, हँसी लगी एक, आठ चार कितने होते हैं? बारह, बारह और एक कितना हो गया? तेरह, हँसी लगी एक, चार एक कितना होता है? पाँच, यानी कितना हो जाएगा? पाँच हज़ार तीन सौ चौबीस। तो गुणा करने पर आता है पाँच हज़ार तीन सौ चौबीस और बटा कितना हो जाएगा? पाँच होता है, कितना होता है? पाँच, यहाँ लिखेंगे। अब देंगे पाँच हज़ार तीन सौ चौबीस में पाँच का भाग, तो यहाँ साइड में देते हैं पाँच हज़ार तीन सौ चौबीस और भाग किसका देंगे? पाँच का। पाँच का भाग देंगे पाँच में तो एक बार जाएगा, ठीक है, और पीछे कितना बचा? जीरो। और उसके बाद में तीन उतारेंगे, तीन में पाँच का भाग जाता नहीं है, ठीक है, तो भाग टूट जाता है, टूटने पर ऊपर शून्य लगता है, अगली संख्या उतरती है, हो जाएंगे बत्तीस हो जाएगा। बत्तीस में पाँच का भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा? छः बार। कितनी बार? छः बार। तो यहाँ लिखेंगे छः बार में आते हैं तीस आएंगे, ठीक है। और बत्तीस में से तीस को घटाते हैं तो पीछे बचता है दो, तो यहाँ लिखेंगे दो और तीन में से तीन गया जीरो। और अगली संख्या देखो कौन सी उतरेगी? चार उतरेगी। दो तो यहाँ उतर गया, तीन ये हो गया और पाँच का यहाँ हो गया और चार अगली संख्या यहाँ पर उतर जाएगी, ठीक है। और पाँच का पाड़ा पाँच बार बोलते हैं तो पच्चीस आता है, पच्चीस होता है और चौबीस से ज़्यादा होता है, तो कितनी बार बोलेंगे? चार बार बोलते हैं तो कितना आता है? बीस आता है, ठीक है। और चौबीस में से बीस घटाएंगे तो पीछे कितना बचेगा? चार बचता है, ठीक है। और आगे हम इसको पॉइंटों में देते हैं तो ऊपर पॉइंट लगाएंगे और नीचे क्या लगाएंगे? शून्य, ठीक है। और आठ पंजे कितने होते हैं? चालीस होते हैं, तो वह कितनी बार जाएगा? आठ बार जाएगा, ठीक है। तो कितना आ जाएगा? एक हज़ार चौंसठ पॉइंट आठ आएगा, ठीक है। ये सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। तेरह पॉइंट दो का है चौथा सवाल, चौथा सवाल है, ठीक है। चौथे में एक रोलर का व्यास है वो कितना है? चौरासी सेंटीमीटर है और रोलर की लंबाई है एक सौ बीस सेंटीमीटर। एक खेल के मैदान को एक बार समतल करने के लिए पाँच सौ चक्कर लगाने पड़ते हैं, तो मैदान के खेल के मैदान का मीटर स्क्वायर में क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो यहाँ लिखते हैं रोलर का व्यास, रोलर का व्यास कितना दे रखा है? रोलर का व्यास है वो दे रखा है चौरासी सेंटीमीटर, तो ये लिखते हैं चौरासी सेंटीमीटर। उसके बाद में रोलर की त्रिज्या कितनी हो जाएगी? त्रिज्या कितनी होती है? व्यास की आधी होती है, तो चौरासी बटा कितना हो जाएगा? दो। चौरासी में दो का भाग देते हैं तो कितना आता है? बयालीस सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद में इसकी लंबाई यहाँ लिखेंगे रोलर की रोलर की लंबाई, ठीक है, लंबाई कितनी है रोलर की? 120 सेंटीमीटर है। कितनी है? 120 सेंटीमीटर, ठीक है। अब करेंगे रोलर का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात, ठीक है। यहाँ लिखते हैं रोलर का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, रोलर का वक्र पृष्ठीय, रोलर का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। तो यहाँ लिखते हैं रोलर का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। और रोलर बेलनाकार होता है, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र होता है वो टू पाई आर एच होता है, ठीक है। अब देखेंगे दो की जगह दो, पाई का मान बाईस बटा सात, आर का मान कितना है बयालीस है, कितना है बयालीस, और एच का मान है वो कितना है, वो है हमारे पास में 120 है, कितना है 120 दिया गया, ठीक है। अब इसको हम काट सकते हैं किसके पाड़े से, इसको काट सकते हैं हम सात के पाड़े से एक बार, और सात के पाड़े से कटेगा ये छः बार, कितनी बार कटेगा, छः बार कटेगा, ठीक है। उसके बाद में इसकी हम कैलकुलेशन करते हैं, कैसे करेंगे, दो को गुणा करेंगे बाईस से करते हैं तो आता है चौवालीस आता है, ठीक है। और उसके बाद में गुणा करते हैं छः को गुणा किससे करनी है, एक सौ बीस से, तो बार बार छंग कितने होते हैं, बहत्तर होते हैं, कितने होते हैं, बार छक्के बहत्तर, और एक शून्य तो एक शून्य यहाँ लगा देंगे, ठीक है। और उसके बाद में इनकी हमें क्या करनी है, गुणा करनी है, यानी 720 को गुणा करनी है चौवालीस से, किससे गुणा करनी है, चौवालीस से। चार का पाड़ा जीरो बार बोलते हैं तो जीरो आता है, चार का पाड़ा दो बार बोलेंगे तो आठ आएगा, और चार का पाड़ा सात बार बोलेंगे, सात सौ कितने होते हैं, अट्ठाईस होते हैं, ठीक है। वैसे ही सेम ये आएगा, जीरो आएगा, आठ आएगा, ये आठ आएगा और ये यहाँ दो आएगा। तो यहाँ लिखते हैं जीरो आठ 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 सोलह, अंशी लगी एक, और ये दस रे कितना हुआ ग्यारह, और अंशी लगी एक, दो रे कितने होते हैं, तीन होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कितना होगा गुणा करने पर हो जाएगा इकतीस हज़ार छः सौ अस्सी। तो यहाँ लिखते हैं इकतीस हज़ार छः सौ अस्सी सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी इकतीस हज़ार छः सौ सेंटीमीटर स्क्वायर है और रोलर का क्षेत्रफल होगा, ठीक है। और रोलर को एक मैदान को समतल करने के लिए 500 बार चक्कर लगाने पड़ते हैं। और यहाँ कंडीशन में एक दे रखा है, जो खेल के मैदान का क्षेत्रफल है वो मीटर स्क्वायर में ज्ञात करना, किसमें ज्ञात करना है, मीटर स्क्वायर में ज्ञात करना, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे 500 बार चक्कर लगाने पर मैदान का क्षेत्रफल, ठीक है, 500 बार चक्कर लगाने पर मैदान का क्षेत्रफल, मैदान का क्षेत्रफल, ठीक है। और रोलर का क्षेत्रफल है वो कितना है, इकतीस हज़ार छः सौ अस्सी, और 500 बार चक्कर लगेगा तो 500 से क्या करेंगे, गुणा करेंगे, किससे, इकतीस हज़ार छः सौ अस्सी को 500 से गुणा करेंगे। जो ये उत्तर आएगा वो सेंटीमीटर में आएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगा, और हमें उत्तर लाना है मीटर स्क्वायर में, ठीक है। तो यहाँ देखेंगे, समझते हैं कि एक मीटर में, एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, 100 होते हैं। कितने होते हैं, 100। तो सेंटीमीटर स्क्वायर में कितने, आ, मीटर स्क्वायर में कितने सेंटीमीटर स्क्वायर होते हैं, वो होते हैं 100 को गुणा 100 से करते हैं तो कितना हो जाएगा, 100 से गुणा 100 से करेंगे तो हो जाएगा 10,000। कितने हो जाएंगे, 10,000 हो जाएगा। तो हम 10,000 का अगर भाग देंगे तो हमारा जो उत्तर होगा वो आएगा मीटर स्क्वायर में, ठीक है। हम इसको काट सकते हैं, यहाँ मैंने लिखा नहीं, इकतीस हज़ार छः सौ अस्सी लिखना है। कितना लिखना है, छः सौ अस्सी, इकतीस हज़ार छः सौ अस्सी। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, पाँच के पाड़े से एक बार और पाँच के पाड़े से ये कटेगा दो बार। कितनी बार कटेगा, दो बार। तो पीछे क्या बचता है, कितना, तीन हज़ार एक सौ अड़सठ बट्टा कितना बचेगा, दो बचेगा। कितना बचेगा, दो। अब तीन हज़ार एक सौ अड़सठ में दो का भाग देना, तीन हज़ार तीन हज़ार एक सौ अड़सठ में दो का भाग देंगे। दो का भाग तीन में देते हैं तो एक बार जाता है और दो एका दो और पीछे बचा एक, अगली संख्या एक, कितनी बार जाएगा, पाँच बार जाएगा। कितनी बार जाएगा, पाँच बार जाता है तो आएगा दस, पीछे कितना बचा एक, अगली संख्या छः हो जाएगी। कितनी, छः हो गए, कितने, सोलह, सोलह में भाग जाता है आठ बार और यहाँ आएगा सोलह और पीछे बचा जीरो, अगली संख्या आठ, आठ में दो का भाग है तो चार बार जाएगा। कितनी बार जा, चार बार जाएगा। तो यहाँ पर लिखेंगे कितना, एक हज़ार पाँच सौ चौरासी मीटर स्क्वायर। कितना आएगा, एक हज़ार पाँच सौ चौरासी मीटर स्क्वायर है। ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तेरह पॉइंट दो का अगला सवाल है पांचवा, किसी बेलनाकार स्तंभ का व्यास है वो कितना है, पचास सेंटीमीटर है और इसकी ऊंचाई है वो तीन पॉइंट पाँच मीटर है, ठीक है। यहाँ ध्यान रखना, व्यास है वो सेंटीमीटर में और इसकी ऊंचाई है वो मीटर में। बारह बारह पॉइंट पचास रुपये प्रति मीटर स्क्वायर की दर दर से स्तंभ के वक्र पृष्ठीय पृष्ठ पर पेंट कराने का व्यय ज्ञात कीजिए, लागत ज्ञात कीजिए। तो पहले लिखेंगे बेलनाकार स्तंभ का व्यास, यहाँ लिखेंगे बेलनाकार, पांचवा सवाल है, बेलना, बेलनाकार स्तंभ का, बेलनाकार स्तंभ का व्यास कितना दे रखा है, वो है व्यास दे रखा है पचास सेंटीमीटर। कितना दे रखा है, पचास सेंटीमीटर दे रखा है, ठीक है। तो स्तंभ की त्रिज्या कितनी होगी, त्रिज्या आधी होती है, त्रिज्या हो जाएगी वो होगी पचास बटा कितनी दो बराबर कितना होगा पच्चीस सेंटीमीटर। कितना होगा पच्चीस सेंटीमीटर। उसके बाद में ये सेंटीमीटर में हमें लाना है उत्तर, वो मीटर में लाना है, तो यहाँ पर मीटर कितना होगा पच्चीस बटा सौ होगा, यानी मीटर को आ, सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए सौ का भाग देते हैं। अब इसको हम पच्चीस को काट सकते हैं पच्चीस के पाड़े से, पच्चीस के पाड़े से एक बार और पच्चीस के पाड़े से ये कटेगा चार बार, यानी त्रिज्या होगी एक बटा चार मीटर होगी। कितनी होगी, त्रिज्या होगी एक बटा चार मीटर होगी। उसके बाद में इसकी ऊंचाई है वो कितनी दे रखी है, बेलनाकार, बेलनाकार स्तंभ की ऊंचाई, बेलनाकार स्तंभ की ऊंचाई है वो कितनी दे रखी है, ऊंचाई है वो दे रखी है तीन पॉइंट पाँच मीटर, तीन पॉइंट पाँच मीटर, ठीक है। तीन पॉइंट पाँच को हम पैंतीस बटा दस भी लिख सकते हैं, क्यों, पॉइंट को हटाया एक लगाया, पॉइंट के बाद एक संख्या तो एक शून्य लगा दिया। इसको भी हम काट सकते हैं, किसके पाड़े से, पाँच के पाड़े से ये कटेगा सात बार, पाँच के पाड़े से ये कटेगा दो बार, ठीक है, ये मीटर हो जाएगा, ठीक है। यानी बेलनाकार स्तंभ की ऊंचाई है वो सात बटा दो होगी और बेलनाकार स्तंभ की त्रिज्या है वो एक बटा चार होगी, ठीक है। उसके बाद बेलनाकार स्तंभ का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना, तो यहाँ लिखेंगे बेलनाकार स्तंभ का वक्र पृष्ठीय, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। और बेलनाकार वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है, टू पाई आर एच होता है, ठीक है, टू पाई आर एच होता है। उसके बाद में टू की जगह टू, पाई का मान है वो कितना होता है बाईस बटा सात होता है। आर का मान अभी निकाला कितना, एक बटा चार, तो ये लिखेंगे एक बटा चार। और उसके बाद में एच का मान है वो सात बटा दो है, कितना है सात बटा दो है, ठीक है। उसके बाद में दो के पाड़े से एक बार, दो के पाड़े से एक बार कटेगा, सात के पाड़े से एक बार, सात के पाड़े से एक बार कटेगा।
दो के पाड़े से ग्यारह बार, दो के पाड़े से दो बार, यानी क्या क्या बचा है यहाँ पर, ऊपर में सात कट गया और उसके बाद बाईस कट गया और यहाँ पर ऊपर बचा है एक ग्यारह, कितना बचा है ग्यारह, और नीचे में सब कटने के बाद में दो बचा है। ग्यारह में दो का भाग देते हैं तो पाँच पॉइंट कितना आता है, पाँच, ये हो जाएगा मीटर स्क्वायर हो जाएगा, यानी पाँच पॉइंट पाँच है ये मीटर स्क्वायर हो जाएगा। यही हमारा आंसर है। अगला प्रश्न है छठा, एक लंबवृत्तीय बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो 4.4 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया गया। यदि बेलन के आधार की त्रिज्या 0.7 सेंटीमीटर है तो इसकी ऊंचाई ज्ञात करनी। तो यहाँ पर लिखते हैं बेलन के बेलन की बेलन के आधार की त्रिज्या, बेलन के आधार की त्रिज्या कितनी दे रखी है, जीरो पॉइंट सात मीटर दे रखी है। कितनी दे रखी है, जीरो पॉइंट सात मीटर दे रस-, दे रखी है। इस जीरो पॉइंट सात को जीरो पॉइंट सात को हम सात बटा दस भी लिख सकते हैं, ठीक है, सात बटा दस भी लिख सकते हैं। उसके बाद में बेलन के बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल यहाँ लिखेंगे, बेलन का बेलन का वक्र पृष्ठीय पृष्ठीय क्षेत्रफल, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है, कितना दे रखा है, चार पॉइंट चार मीटर स्क्वायर दे रखा है, चार पॉइंट चार मीटर स्क्वायर दे रखा है। और हम चार पॉइंट चार को चवालीस बटा दस भी लिख सकते हैं, चार पॉइंट चार को चौवालीस बटा दस भी लिख सकते हैं, यह मीटर स्क्वायर हो जाएगा। और हमें पता है बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है, टू पाई आर एच होता है, ठीक है, जो किसके बराबर है, चौवालीस बटा दस के बराबर है, ठीक है। उसके बाद में दो की जगह दो, पाई का मान कितना होता है बाईस बटा सात, आर का मान कितना है, त्रिज्या है सात बटा दस, तो यहाँ पर लिखेंगे सात बटा दस, और एच का मान कितना है वो हमें ज्ञात करना है, ठीक है, एच का मान है ऊंचाई हमें ज्ञात करनी है, तो एच की जगह क्या लिखेंगे, एच बराबर किसके हैं, चवालीस बटा दस के बराबर है, ठीक है। उसके बाद में काट सकते हैं कैसे, सात के पाड़े से एक बार और सात के पाड़े से कटेगा एक बार, ठीक है, और ऐसे हम काट सकते हैं, ये दस से दस कैंसिल हो सकता है, ठीक है। और अगर हम इसको नहीं करना चाहे तो ऐसे भी लिख सकते हैं कैसे, ठीक है, दो को गुणा किससे करनी है, बाईस से तो कितना होता है? चौवालीस। कितने होते हैं? चौवालीस। और नीचे क्या बचा है? दस बचा है। कितना बचा है? दस। और इंटू में क्या बचा हुआ है? एच बचा है। कितना बचा है? एच, जो किसके बराबर है? चौवालीस बटा दस के बराबर है। ठीक है, उसके बाद में ये गुणा में है, ठीक है, और इस साइड जो चौवालीस बटा दस को ले जाएंगे तो ये संख्या पलट कर हो जाएगी दस बटा चौवालीस। कितना हो जाएगी? दस बटा चौवालीस। ठीक है, तो हम बराबर कितना होगा? एच का मान चौवालीस बटा दस हो जाएगा। और ये जो बटा है इस साइड जाएगा तो पलट जाएगा, हो जाएगा दस बटा चौवालीस। कितना हो जाएगा? दस बटा चौवालीस। ठीक है, और चौवालीस के पाड़े से एक बार, चौवालीस के पाड़े से एक बार, दस के पाड़े से एक बार, दस के पाड़े से एक बार, यानी एच का मान कितना आएगा? एक सेंटीमीटर आ, मीटर आएगा। कितना आएगा? एक मीटर आएगा। वैसे भी इसको काट सकते हैं कैसे? दस के पाड़े से एक बार और दस के पाड़े से एक बार, ठीक है, और उसको ऐसे ही काट सकते हैं। बाईस दुआ कितने होते हैं? चौवालीस, चौवालीस के पाड़े से एक बार, चौवालीस के पाड़े से एक बार, तो एच का मान कितना आ जाएगा? एक मीटर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है सातवां, सातवां कर लिया था और उसके बाद में सॉरी सातवां प्रश्न ही है, ठीक है, छठा किया था, सातवां प्रश्न है। किसी वर्ताकार कुएं का आंतरिक व्यास है वो दिया गया तीन पॉइंट पाँच मीटर है, ठीक है, और ये गहरा यानी गहरा कितना है? दस मीटर है। ज्ञात कीजिए, दो पॉइंट है इसमें, ठीक है, आंतरिक वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और दूसरा पॉइंट है चालीस रुपये प्रति मीटर स्क्वायर की दर से वक्र पृष्ठ पर प्लास्ट, प्लास्टर करने का वेग ज्ञात कीजिए, ठीक है। यहाँ पर लिखते हैं कुएं, कुएं की गहराई, यहाँ लिखेंगे कुएं की गहराई, ठीक है, गहराई इसमें कितनी दे रखी है? गहराई दे रखी है वो दस मीटर है, कितनी है? दस मीटर। तो यहाँ लिखेंगे कुएं की गहराई बराबर कितनी है? दस मीटर है, कितनी है? दस मीटर। और कुएं का आंतरिक व्यास कितना है? तो यहाँ पर लिखेंगे व्यास है वो दिया गया है तीन पॉइंट पाँच मीटर है, कितना है? तीन पॉइंट पाँच मीटर है। उसके बाद में इसकी त्रिज्या कितनी होगी? त्रिज्या व्यास की आधी होती है, तो यहाँ पर लिखेंगे तीन पॉइंट पाँच बटा कितना हो जाएगा? दो हो जाएगा। यहाँ पर देखें इस पॉइंट को हटाएंगे और पॉइंट के बाद में कितनी संख्या, कितने अंक है, एक अंक है तो शून्य भी कितना लगेगा? एक, यानी पैंतीस बटा कितना हो जाएगा? बीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा? बीस, ठीक है। इसको हम काट सकते हैं, पाँच के पाड़े से कटेगा सा, सात पंजा पैंतीस यानी सात बार, पाँच के पाड़े से ये कटेगा चार बार, ठीक है, यानी त्रिज्या हो जाएगी सात बटा चार हो जाएगी। एक तरीका इसका और है, जैसे तीन पॉइंट पाँच है और इसको हम पॉइंट को हटाते हैं तो नीचे एक लगता है और पॉइंट के बाद में एक अंक है तो शून्य कितना लगेगा, एक, तो हो जाएगा पैंतीस बटा कितना, दस हो जाएगा, ठीक है। और ये तो हमारा क्या है, व्यास है, ठीक है। और त्रिज्या होती है व्यास की आधी होती है, तो दस का भाग दे रहे हैं उसकी जगह हम बीस का देंगे तो पैंतीस बटा कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। पाँच के पाड़े से सात बार, पाँच के पाड़े से कटेगा चार बार, ठीक है। आगे हम इसका आंतरिक वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। ज्ञात करने का क्या सूत्र होता है, यानी कुआं बेलनाकार है, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र होता है दो पाई आर एच होता है, ठीक है, टू पाई आर एच होता है। उसके बाद में दो की जगह दो, पाई का मान है बाईस बटा सात, आर का मान है वो अभी निकाला कितना, सात बटा चार, तो यहाँ लिखेंगे सात बटा चार, और एच का मान है वो कितना है, दस, कितना है, दस है, तो यहाँ पर क्या लिख देंगे, दस। उसके बाद में इसको काट सकते हैं, दो के पाड़े से एक बार, दो के पाड़े से दो बार, सात के पाड़े से एक बार, सात के पाड़े से एक बार, ठीक है। और दो के पाड़े से ये कटेगा एक बार, और दो के पाड़े से ये कटेगा कितनी बार, ग्यारह बार, कितनी बार, ग्यारह बार। और बचा क्या क्या है, ठीक है, ऊपर में बचा है ग्यारह, ऊपर में बचा है इंटू में दस, और नीचे में बचा है कुछ नहीं, ठीक है, नीचे कुछ नहीं बचा है। तो यहाँ पर इसको गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ दस मीटर हो जाएगा, कितना हो जाएगा, एक सौ दस मीटर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। वापिस काटते हैं, टू की जगह टू, पाई का मान बाईस बटा सात, आर की जगह सात बटा चार, एच का मान दस है, ठीक है। दो के पाड़े से एक बार, दो के पाड़े से दो बार, दो के पाड़े से एक बार, दो के पाड़े से ग्यारह बार, सात के पाड़े से एक बार, सात के पाड़े से एक बार, दस को गुणा ग्यारह से करेंगे तो कितना होता है, एक सौ दस होता है, ठीक है। ये तो पॉइंट नंबर एक है। इसमें दूसरा पॉइंट दिया गया है जिसमें है चालीस रुपये प्रति मीटर स्क्वायर की दर से इस पर प्लास्टर कराने का व्यय ज्ञात कीजिए, ठीक है। यानी एक मीटर स्क्वायर प्लास्टर कराने का, कराने की लागत, एक मीटर स्क्वायर प्लास्टर कराने की लागत है वो कितनी है, चालीस रुपये, कितनी है, चालीस रुपये। तो हमारे पास में कितना मीटर स्क्वायर एरिया है वो है एक सौ दस मीटर स्क्वायर प्लास्टर कराने का कराने की लागत, प्लास्टर कराने की लागत, ये लिखेंगे लागत, ठीक है। उसके बाद में 110 को गुणा करनी है किससे, 40 से, किससे गुणा करनी है, 40 से, ठीक है। 110 को 40 से गुणा करेंगे तो 4400 आएगा, 4400 रुपये आ जाएगा, ठीक है। ये हमारा आंसर हो जाएगा। एक दूसरे पॉइंट का ये आंसर है और उस पहले पॉइंट का ये आंसर है, ठीक है।